हेलो चैंपियंस, कैसे हैं आप लोग? मैं pkmishra आप लोगों का LETS SCORE100 में वेलकम करता हूं। दोस्तों, हमारा आज का जो टॉपिक है वो है Soil Erosion एंड ये हमारा लास्ट टॉपिक है एंड आज ये हमारा Resources and Development चैप्टर खत्म होने वाला है, राइट। तो आइए इसी के साथ शुरू करते हैं। तो ये हमारा सॉइल, Soil Erosion। दोस्तों, Soil Erosion बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, काफ़ी अच्छा टॉपिक है और एक ये एक बहुत ही आ, बड़ी प्रॉब्लम है ये हमारी कंट्री की, Soil Erosion, क्योंकि we all depend on soil for food. तो एंड बिना फूड के हम आ, चल नहीं सकते, सर्वाइव नहीं कर सकते, राइट। दोस्तों, आप लोगों ने ये सुना होगा कि अंग्रेजी में एक सेंटेंस है, यूनिटी इज स्ट्रेंथ, राइट। वो इस टॉपिक पे भी अप्लाई होती है। जिन फैमिलीज में मेंबर्स के बीच स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता है, राइट, उनका आउटसाइड पावर्स मीन्स पड़ोसी, समटाइम्स रिलेटिव्स, उन उस फैमिली का कुछ नहीं बिगाड़ पाते। लेकिन जिन फैमिलीज में मेंबर्स के बीच में स्ट्रॉन्ग कनेक्शन नहीं होता, वीक कनेक्शन होता, क्या होता है, पड़ोसी बहुत पेंच मारते हैं, फैमिली मेंबर्स में लड़ाई करवा देते हैं, झगड़ा करवा देते हैं। सेम अप्लाइज हियर। कैसे, आइए देखते हैं। तो सबसे पहले हम Soil Erosion की मीनिंग समझेंगे। What do we mean by soil erosion? Two keywords आप लोग ध्यान में रख लीजिए, Soil Erosion समझ में भी आ जाएगा और याद भी हो जाएगा। And these two keywords are denudation of the soil cover and subsequent washing down. Only these two keywords, denudation of the soil cover and subsequent washing down, right? अब समझते हैं denudation of the soil cover मतलब क्या होता है। डेनुडेशन मीन्स होता है वेदरिंग, टूट फूट। जब सॉइल कवर, वो सॉइल कवर जो जिसकी वेदरिंग हो जाती है, यानी वो सॉइल आपस में टूट फूट हो जाती है। अब आपस में जैसे हमने हम लोगों ने समझा था कि फैमिली में जब आपस फैमिली मेंबर्स में जब आपस में टूट फूट होती है तो बाहर वाले टांग अड़ाने आ जाते हैं, पेच मारने आ जाते हैं। उसी तरीके से जब denudation of the soil cover हुआ तो पड़ोसी आदम के, यानी विंड वाटर आ गए, कहते हैं चल तू मेरे साथ चल, मैं तेरी बहुत मदद करूंगा। और इस वजह से क्या हुआ, जिस पर्टिकुलर लैंड मास पे वो सॉइल कवर थी वो हट गई, तो क्या हुआ, Soil Erosion हो गया। उसी जिस तरीके से यू नो फैमिली मेंबर्स एक दूसरे से दूर हो गए।
जब रिश्तेदारों ने और पड़ोसियों ने, नेबर्स ने टांग मारी तो क्या हुआ, वीक हो गए, टूट गए। इसी तरीके से Soil Erosion है। सो बेसिकली एक बार क्विक रिकैप करते हैं, Soil Erosion क्या है? Denudation of the soil cover, यानी सॉइल कवर जो है, जो जिस पर्टिकुलर लैंड मास पे है। सॉइल क्या होती है? सॉइल होती है upper most layer of the land, soil होती है। जब वो सॉइल उसकी क्या हो गई, वेदरिंग हो गई, टूट फूट हो गई, और विंड और वाटर ने बोला चल भाई हमारे साथ चलते हैं। सिंपल, ये है Soil Erosion. बट ये दो कीवर्ड्स आप लोग जरूर इसे याद कर लेंगे, denudation of the soil cover हम लोगों ने समझ गया, सॉइल कवर की टूट फूट, and subsequent washing down is, अच्छा वॉशिंग डाउन क्यों आया? वाटर है तो वॉशिंग डाउन होगा, विंड होगा तो विंड ब्लो अवे कर ले जाएगी। एंड ग्लेशियर से भी आप लोगों को पता है Soil Erosion होता है, वो मेनली माउंटेन्स वगैरह में होता है। तो आई होप आप लोगों को Soil Erosion समझ में आया। सिंपल वर्ड्स में है, सॉइल कवर की टूट फूट, देन विंड उसे ब्लो कर ले जाएगी या वाटर उसे वॉश डाउन कर ले जाएगा। सिंपल, यही है Soil Erosion. अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। दूसरा पॉइंट है हमारा the process of soil formation and erosion. जैसा हम लोगों ने लैंड डिग्रेडेशन में पढ़ा था, नेचर का एक अपना वे होता है, नेचर भी Soil Erosion में रोल प्ले करती है, लेकिन नेचर एक ना बैलेंस्ड वे में, नेचर में बैलेंस्ड वे में soil erosion and soil formation दोनों चलता रहता है, वो साइकिल डिस्टर्ब नहीं होती, वो बैलेंस्ड वे में चलता रहता है। इट इज वी ह्यूमंस जो अपनी टांग अड़ा के चीजों को खराब कर देते हैं, बिगाड़ देते हैं due to our vested interests. आइए देखते हैं। So the process of soil formation and erosion go on simultaneously and generally there is a balance between the two. ये हम लोग हैं जो बैलेंस बिगाड़ने में विश्वास रखते हैं। क्यों? क्योंकि हम लोग बहुत सेल्फिश हैं, राइट। अब देखते हैं कॉजेज। आई होप आप लोगों को Soil Erosion की मीनिंग समझ में आ गई, एंड आप लोग Soil Erosion अगर डिफाइन या एक्सप्लेन करने के लिए आता है तो आप लोग ये जरूर मेंशन करिए कि नेचर में भी, नेचर खुद भी सॉइल को इरोज करती है, at the same time soil formation भी, soil erosion and the process of soil erosion and soil formation both you know simultaneously nature में होता रहता है, but in a balanced way, right. Soil formation का हमारा डेफिनेशन एक्सप्लेनेशन कंप्लीट हो गया। अब हम देखते हैं causes, right. What are the causes of soil erosion. आइए देखते हैं Soil Erosion के कौन-कौन से कॉजेज हैं। जो Soil Erosion के कॉजेज हैं उसको हम मेनली दो फैक्टर मान सकते हैं, human activities and natural forces. देखते हैं, ये देखिए ह्यूमन एक्टिविटीज भी Soil Erosion के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं, एंड जो नेचुरल फोर्सेस हैं वो भी विंड इरोजन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। और नेचुरल फोर्सेस बड़ा ही सिंपल है, wind, water, glacier, W W G, W W F नहीं, W W G. Clear? Natural forces W W G, wind, water, glacier, ये नेचुरल फोर्सेस हैं Soil Erosion के, राइट। ह्यूमन एक्टिविटीज में क्या क्या होता है? ह्यूमन एक्टिविटीज में हमारा आ गया डिफॉरेस्टेशन आ गया, ओवरग्रेजिंग आ गया, कंस्ट्रक्शन आ गया और माइनिंग आ गया, राइट। ठीक है, अगला हम लोग देखते हैं। अब हम लोगों ने जैसे नेचुरल फोर्सेस का पढ़ा क्या है, वाटर है, विंड है और ग्लेशियर है। तो पहले वाटर का पढ़ते हैं। वाटर से दो तरह का Soil Erosion होता है। वाटर से दो तरह का Soil Erosion होता है, एक होता है गली इरोजन और एक होता है शीट इरोजन, राइट। अब आप लोग कहोगे सर गली इरोजन, अरे वो वाली गली नहीं है शर्मा जी वाली जिसमें आप लोग क्रिकेट खेलते हो, शर्मा जी वाली गली नहीं है, ये वो गली है जो वाटर कंटिन्यूसली फ्लो होने की वजह से सॉइल को काट करके अपने साथ ले जाता है, वहां गड्ढा बना देता है। आइए देखते हैं, डिटेल में देखते हैं। So sometimes, sometimes this balance is disturb by disturb due to human activities like, हम लोग इसे कर चुके हैं तो इसे छोड़ते हैं, चलिए थोड़ा सा देख लेते हैं। Deforestation, overgrazing, construction and mining, while natural forces wind, glacier and water, ये हो चुका है, राइट। हमारा वाटर इरोजन का पहला जो हम लोगों ने भी gullies and, uh, sheet erosion discuss किया। गलीज देखते हैं क्या होते हैं। The running water, running water cuts through the clay soil. अब जब पानी बहते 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 क्या होता है, वहां पे ऊपर की जो टॉप सॉइल है उसको भी अपने साथ बहा ले जाता है, धीरे धीरे वो डीप होने लगता है, जैसा कि आप लोग यहां पे देख सकते हैं। ये देखिए, देखिए पहले ये जो, ये जो एरिया दिख रहा है जहां से सॉइल अब जा चुकी है, गड्ढा सा बन गया है, यानी जो गली बन गई, देखो ये गलीज होती हैं, ये देखिए ये गलीज बन गई हैं, ये गलीज, ये गलीज बन गई हैं, डीप, ये देखिए डीप हो गई हैं, राइट। पहले ये, ये जो एरिया है जो आज गली बन गई है, ये भी पहले ऐसे प्लेन एरिया हुआ करता था, जैसा ऊपर का आप लोग देख पा रहे हैं, ऐसे ही प्लेन एरिया हुआ करता था ये जैसा, राइट। लेकिन कंटिन्यूअस पानी के बहते बहते धीरे धीरे मिट्टी कटते कटते वो डीप हो गया और गलीज। अच्छा, अब गलीज हो गई तो अगला पॉइंट देखते हैं, फिर एक्सप्लेनेशन देखते हैं। The land becomes unfit for cultivation. अब आप कहेंगे कि सर सॉइल की ऊपर वाली कवर हट जाने से क्या दिक्कत है?
भाई ये ये सॉइल की ऊपर वाली कवर ही तो होती है जिसमें वाटर सॉल्युबल प्लांट न्यूट्रिएंट होते हैं, ह्यूमस होता है, ढेर सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो हमारे प्लांट्स एंड ट्रीज को न्यूट्रिएंट्स देते हैं। अगर सॉइल के एक फीट के बाद आप नीचे जाओ, देखो सॉइल का कलर बदल जाता है, वहां ह्यूमस नहीं होता, वो उतनी फर्टाइल नहीं होती। हाँ, फर्टाइल बनाई जा सकती है, वो अलग की बात है। तो अब क्या हुआ, वाटर ने इसे बैड लैंड बना दिया। ये गलीज क्या हो जाती हैं, बैड लैंड, ठीक है। नॉर्मली ऐसी सिचुएशन में इसको गलीज बोलते हैं, बट अगर हम चंबल एरिया की बात करें, Chambal basin, basically Chambal basin की बात करें तो चंबल बेसिन में भी इसी तरह के स्ट्रक्चर बन जाते हैं। पानी के बहते बहुत ज़्यादा डीप हो जाता है, लेकिन वो और ज़्यादा डीप होता है, ठीक है। तो उसके उसे उस बैड लैंड को वहां बैड लैंड नहीं बोलते, उसे रेवाइंस बोलते हैं। ये वन मार्कर के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग इसे जान लीजिए कि चंबल में पानी के बहने से जो डीप कट्स हो जाते हैं उन्हें बैड लैंड नहीं बोलते, उन्हें रेवाइंस बोलते हैं। चलिए अब हम लोग, जैसा कि एक चीज आप लोग देख लीजिए कैसे, जैसे हम लोगों ने डेफिनेशन में पढ़ा था कि सब्सिक्वेंट वॉशिंग डाउन। अब देखिए यहाँ पे जो सॉइल आप लोगों को दिख रही है, ये जो सॉइल यहाँ पे आई है वॉश आउट होकर के कहाँ से आई है, ऊपर वाली सॉइल आप लोग क्लियरली देख सकते हैं, ये वॉश डाउन होके, यानी ऊपर वाली सॉइल जो फर्टाइल सॉइल थी वो वॉश डाउन होके नीचे आ गई। अब इस पे सनलाइट पड़ेगा जबरदस्त समर में, ये ड्राई हो जाएगी, फिर विंड बोलेगी आ बेटा चल हमारे साथ, राइट। I hope समझ में आ रहा है आप लोगों को। चलिए नेक्स्ट टॉपिक हम लोग बेसिकली नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं कि नेक्स्ट स्लाइड पे क्या है। नाउ हम लोग गली इरोजन पढ़ ही लिए थे, now we will study sheet erosion. और जैसा कि हम लोगों ने चर्चा की थी कि वाटर से जो इरोजन होता है वो दो तरह का होता है, and we already know gully erosion, right. अब हम शीट इरोजन की बात करते हैं। शीट इरोजन क्या होता है, जब एक बड़े एरिया में, देखिए जो गली इरोजन का एरिया होता है वो कम होता है, शीट इरोजन का एरिया, गली इरोजन में डेप्थ ज्यादा होती है, एरिया कम होता है, बट शीट इरोजन में एरिया बहुत ज्यादा होता है, उसमें डेप्थ कम होती है in comparison to gully erosion. But ये बहुत बड़े लार्ज एरिया पे जब वाटर काफी लंबे समय तक फ्लो करता है तो अपर सॉइल की अपर जो आप समझ लीजिए first I think first four five centimetre होता है जिसपे हम क्रॉप ग्रो करते हैं, उसको अपने साथ बहा ले जाती है, जैसा कि इस इमेज में आप लोग देख सकते हैं।
ये देखिए, ये इसकी, इसमें जो डेप्थ है वो उतनी नहीं है जितनी गलीज में है। समझ पा रहे हैं आप लोग? ये क्लियरली विजिबल है। डेप्थ तो उतनी नहीं बट एरिया बहुत ज़्यादा है, इसमें एरिया बहुत ज़्यादा होता है। जैसे, जैसे बारिश की नदी एकदम ऊपर होकर नहीं बह-, बहती है, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा एरिया को लेकर के, उसी तरीके से ये एक बड़े लैंड मास पे बहती है और सॉइल की अपर लेयर को, यानी आप बोल लीजिए फर्स्ट फाइव टू सिक्स सेंटीमीटर को अपने साथ बहा ले जाती है। तो ये हो गया अपना शीट इरोजन, राइट। देखते हैं क्या लिखा है। Sometimes water flows as a sheet cover. I hope आप लोग विजुअलाइज कर पा रहे हैं कि एक बड़े एरिया पे जैसे नदी बह रही हो, पानी बह रहा हो, right. Water flows as a sheet cover over a large area down a slope, down a slope. अच्छा, जब डाउन अ स्लोप होगा तो वाटर की स्पीड और तेज होगी, वाटर की स्पीड और तेज होगी तो क्या होगा, और ज्यादा Soilerosion होगा, और ज्यादा कटेगी मिट्टी। Such case in in such cases the the top soil is washed away, जिस पे एग्रीकल्चर करी जाती है या जो फर्टाइल होती है, and this is known as the sheet erosion. So water causes two type of water causes two types of you know erosion, sheet erosion and gully erosion. Clear? चलिए नाउ अब जैसे हम लोगों ने पढ़ा था W W G, W W G क्या है? W W G is W W G are the natural forces which cause soil erosion. So first W water पढ़ लिया, दूसरा डब्ल्यू हम लोग विंड पढ़ेंगे। आइए देखते हैं। Wind blows loose soil off flat land और स्लोपिंग लैंड। आप लोगों ने एक्सपीरियंस किया होगा या ऑब्जर्व किया होगा ड्यूरिंग समर क्या होता है। ड्यूरिंग समर बहुत ज़्यादा धूल होती है हमारे एनवायरनमेंट में, सनलाइट बहुत ज़्यादा तेज होने की वजह से, you know. अच्छा, जब सॉइल में मॉइस्चर होती है तो वो उड़ तो सकती नहीं, चिपकी रहती है ज़मीन से, बट बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होने के कारण समर में, स्पेशली नॉर्थ इंडिया में, आप लोग नोटिस कर, करिएगा, ऑब्जर्व करिएगा, समर में बहुत ज़्यादा धूल होती है एनवायरनमेंट में, बहुत ज़्यादा धूल भरी आंधी चलती है, आंधी चलती है उसमें धूल ज़्यादा होती है। क्यों? क्योंकि सॉइल ड्राई हो जाती है और हवा बोलती है चल मेरे संग, राइट। तो ये हो गया हमारा विंड के द्वारा जो इरोजन होता है वो हो गया हमारा विंड इरोजन। नाउ ये तो हो गया ग्लेशियर वाला, आप लोग जानते हैं माउंटेन्स पे होता है। जब बहुत ज़्यादा स्नो जम जाती है तो स्नो इतनी हैवी हो जाती है कि वो नीचे फिसलने लगती है और उसके साथ सॉइल को भी अपने साथ बहा ले जाती है, नीचे ले जाती है, जो अल्टीमेटली आकर के नीचे बड़े बड़े you know पत्थर होते हैं, धीरे धीरे वो नदियों में बहते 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 हालांकि वहाँ तो Soilerosion हुआ, लेकिन बाद में धीरे धीरे वो हमारे लिए काफ़ी दूर तक नदी के साथ जब ट्रैवल करते हैं तो वो धीरे धीरे छोटे छोटे टुकड़े में होते जाते हैं एंड सैंड बनता जाता है उसका, छोटे छोटे टुकड़ों का। जो बड़े बड़े बोल्डर होते हैं नदी के पानी में बहते बहते बहते, यानी गंगोत्री से निकलकर जब तक वो बे ऑफ बंगाल में पहुंचते हैं काफ़ी छोटे छोटे हो जाते हैं। हम्म, अगला देखते हैं। अब, अब ह्यूमन एक्टिविटीज़ का एग्जाम्पल है। ह्यूमन एक्टिविटीज़ हम लोगों ने पहले ही पढ़ रखा था कि डिफॉरेस्टेशन होता है, माइनिंग होता है, कंस्ट्रक्शन होता है, ओवरग्रेजिंग होती है। अब ह्यूमन एक्टिविटीज़ में दूसरा रीज़न आया डिफेक्टिव मेथड ऑफ फार्मिंग। हमारा जो डिफेक्टिव मेथड ऑफ फार्मिंग होता है वो भी एक रीज़न है Soilerosion का। अभी हम लोग इसको समझेंगे एक डायग्राम से कि डिफेक्टिव मेथड ऑफ फार्मिंग क्या है। अगला रीज़न है Soilerosion का, ये भी ह्यूमन एक्टिविटीज द्वारा कॉज्ड हो रहा है। Ploughing in a wrong way, ploughing in a wrong way यानी गलत तरीके से फील्ड को प्लॉ करना, यानी जुताई करना खेत की। इसमें क्या होता है, up and down the slope. अब इसे हम ऐसे समझ सकते हैं कि सपोज ये, ये हमारा, ठीक है, ये हमारा ये स्लोप हो गया, ये, ये स्लोप हो गया, राइट, ये स्लोप हो गया। इसी स्लोप पे अगर हम इस तरीके से इसकी प्लॉइंग करें, ऐसे up up down up down अगर हम लोग प्लॉ करें तो क्या होगा? सबसे बड़ा नुकसान पहला ये होगा कि यहाँ तो एक जब हम प्लॉ करते हैं, अगर आप लोगों ने नोटिस किया, जब हम लैंड को प्लॉ करते हैं तो वहाँ पे हल्का सा, हल्की सी छोटी सी नाली सी बन जाती है, क्योंकि जब हम प्लॉ करते हैं तो एक हल्की सी जगह बन जाती है और, और सॉइल आजू बाजू में गिर जाती है, मतलब हल्की सी पतली सी नाली बन जाती है। तो वही पतली सी नाली से क्या होगा, पहला, पहला नुकसान तो ये होगा जब हम इसको प्लो करेंगे तो यहाँ की सॉइल खींच करके यहाँ आ जाएगी, पहला नुकसान ये। दूसरा नुकसान, असली नुकसान तब होगा जब बारिश होगी, जब बहुत ज़्यादा बारिश होगी। अब देखिए ऑलरेडी हम प्लो कर चुके हैं लैंड को, जब प्लो कर देते हैं लैंड को या सॉइल को जब हम प्लो कर देते हैं तो एटलीस्ट आप समझ लीजिए कि फाइव टू सिक्स या फाइव टू सिक्स सेंटीमीटर तक की सॉइल एकदम लूज हो जाती है। तो सारा का सारा जब बारिश के पानी को, तो ये नाली जब हमने प्लो करा था बनी ही रहेगी छोटी छोटी और ढेर सारी नालियां, तो सारा का सारा वॉश डाउन होकर के नीचे आ जाएगा और ये अगेन इनफर्टाइल एरिया बन जाएगा। ठीक है, तो ये इस तरीके से यानी अप एंड डाउन स्लोप, यानी अप से लेकर डाउन, फिर डाउन से लेकर अप, इस तरीके से प्लॉइंग नहीं होनी चाहिए। प्लॉइंग कैसी होनी चाहिए अभी हम लोग कंजर्वर, कंजर्वेशन वाले टॉपिक में इसे हम पढ़ेंगे। और अभी हम लोगों ने क्या पढ़ा, अभी हम लोगों ने पढ़ा कि what are the causes, what are the causes of soil erosion.
एक्चुअली जो कॉजेज ऑफ Soilerosion है उसको लर्न करने में डॉक्टर्स, आज हम, आज हम लोग Soilerosion के कॉजेज को लर्न करने के लिए doctors and MP, member of parliament and doctor जो हमारे ट्रीटमेंट करते हैं जब हम लोग बीमार होते हैं, तो उनसे मैंने मदद मांगी है। ये लोग हमारी मदद करेंगे Soilerosion के कॉजेज को लर्न करने में। कैसे, आइए देखते हैं। ये हो गए डॉक्टर साहब, ये हो गए हमारे ऑनरेबल मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स जो हमें हेल्प करेंगे कॉजेज ऑफ Soilerosion को लर्न करने में। कैसे, कैसे हेल्प करेंगे, आइए देखते हैं। एंड, uh, डी हो गया Soilerosion का पहला रीजन क्या है, डिफॉरेस्टेशन, डी हो गया। O overgrazing, C construction, book में दिया हुआ है, M mining, P plowing in a wrong way. इस तरीके से डॉक्टर एंड एमपी हमारी हेल्प करेंगे Soilerosion के कॉजेज को लर्न करने में, राइट। अब हम देखते हैं वेज टू Soil Conservation। आप लोग कहेंगे सर आपने एक छोड़ दिया, ये वाला डिफेक्टिव मेथड ऑफ फार्मिंग। अगर आप लोग इसे करना चाहें तो इसे डी स्क्वायर कर दीजिए, यानी आप इसे ऐसे कर सकते हैं, पहले लिख लीजिए डॉक्टर एंड एमपी लिख लिया। अब इसको डी स्क्वायर कर दीजिए, एक डी हो जाएगा डिफॉरेस्टेशन के लिए, दूसरा डी हो जाएगा डिफेक्टिव मेथड ऑफ फार्मिंग के लिए। कभी कभी देखिए ना, जब हम पर्टिकुलर आंसर याद करने की कोशिश करते हैं, लिखने की कोशिश करते हैं, तो आप ही लोग बोलते हो कि सर केवल वो ना पहला अल्फाबेट बता दो, मैं हेडिंग बता दूंगी या बता दूंगा, होता है ना ऐसा। तो उसी का यह सोल्यूशन है, एंड आई होप, एंड उसी का यह सोल्यूशन है, एंड आई होप ये आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगा, डेफिनेटली हेल्पफुल होगा, because it has been already tried and tested, uh, among the students, so it will help you. Comment करके ज़रूर बताएं कि ये आप लोगों को कितना हेल्पफुल लगा। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। तो हमारा next slide talks about measures of soil conservation, means ways to conserve soil. दोस्तों सॉइल की क्या इंपॉर्टेंस है हम लोगों ने इस वीडियो की शुरुआत में ही पढ़ लिया था। सॉइल नहीं तो प्लांट नहीं, प्लांट नहीं तो एनिमल और हम नहीं, और हम लोग कितने ज़्यादा डिपेंडेंट हैं प्लांट्स और एनिमल्स पे, बोलने की भी ज़रूरत नहीं इसके बारे में। आइए शुरू करते हैं। तो मेजर्स, मेजर्स हम्म so measures of soil conservation are, wait a minute, measures of soil conservation are, पहला ploughing along the contour lines. अब ये, अब ये उसी की बात कर रहा है जो हम लोग defective method of farming, defective method of farming जो था उसी का जवाब है ये। फार्मिंग का मेथड जो डिफेक्टिव है, है ना, देखते हैं। So ploughing along the contour contour lines can decelerate. जैसे हम लोगों ने उस डायग्राम में समझा था कि अगर ये स्लोप है, हम लोगों ने समझा था पिछले वाले डायग्राम में कि ये स्लोप है और स्लोप पे अगर हम इस तरीके से प्लॉइंग करेंगे तो क्या एक चैनल बन जाएगा, लाइन सी, नाली सी बन जाती है बहुत हल्की सी, राइट, ड्रेन सी बन जाती है, तो वो बारिश के टाइम पे सारी की सारी सॉइल को लेके नीचे चली जाएगी। ठीक है, अब करना क्या क्या हो रहा हो, अगर प्रॉब्लम तो ये है, इसका सोल्यूशन क्या है, हमें क्या करना है, ploughing along the contour lines, यानी ये इसकी बात कर रहा है ये वाले डायग्राम से, यानी हमें स्लोप से, स्लोप पे जो प्लॉइंग करनी है वो ऐसे नहीं करनी है, वो कैसे करनी है, इस तरीके से करनी, ऐसे प्लॉइंग करनी है। तो एक अब देखिए यहां से जो बहता हुआ पानी आएगा उसके लिए तो बैरियर बन गया ना ये, फिर इस तरीके से करनी है। ये बेसिकली अगर मान लीजिए ये माउंटेन है, अगर मतलब तो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, मान लीजिए ये स्लोप्स हैं, तो इस तरीके से हम इसको प्लो ना करके क्या करेंगे, ऐसे ऐसे प्लो करें, चारों तरफ ऐसे प्लो करें, तो ये ये क्या करेगा, देखिए एक बैरियर का काम करेगा, यहां से बहता हुआ पानी आएगा उसकी स्पीड स्लो हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि इसमें भी चैनल्स बनेंगे। जब हम ऐसे इस तरीके से अप एंड डाउन जब हम प्लो करते हैं तब भी तो चैनल बन जाता है ना, जुताई करने पे, प्लोइंग करने पे। उसी तरीके से यहाँ भी चैनल बनेगा, जब अब यहाँ से वाटर आएगा जो सॉइल को भी लेके आएगी, इसकी स्पीड स्लो हो जाएगी, फिर यहाँ यहाँ आएगी इसकी, तो इस तरीके से बैरियर क्रिएट हो जाता है। तो जो है ना, इन्हें काउंटर प्लॉइंग बोलते हैं, ठीक है, contour lines on irregular slope, ठीक है। तो ploughing along the contour lines can decelerate the flow of water. Flow of water के लिए बैरियर क्रिएट कर दिया आपने, तो Soilerosion काफी काफी कम हो जाता है। This is called contour ploughing, contour ploughing. इस तरीके से हम स्लोप में काउंटर प्लॉइंग अप्लाई करके Soilerosion से को से बच सकते हैं। तो पहला हमारा होगा काउंटर प्लॉइंग। दूसरा देखते हैं, steps can be cut out. Steps कैसे स्टेप्स, वो जो सीढ़ी से हम लोग उतरते हैं ना, स्टेप फिर स्टेप, वही वाला step. Steps can be cut out on the slopes. ये देखिए ये स्लोप है, ये देखिए सीढ़ी जैसा, आप लोग रोज सीढ़ी चढ़ते हैं, ये देखिए मैं ये नहीं कह रहा आप लोगों के पास लिफ्ट नहीं है, ये देखिए स्टेप्स आप लोगों को दिख रहे हैं, इसी की बात हो रही है, right. So steps can be cut out on the slopes making terraces. Terrace cultivation restricts erosion. और टेरेस फार्मिंग कहां पे यूज करी जा रही है? सेंट्रल एंड वेस्टर्न हिमालय में किया जा रहा है और लोगों को इसका फायदा भी हो रहा है। Western and central Himalayas have well developed terrace farming. अब देख लीजिए टेरेस फार्मिंग क्या है। टेरेस फार्मिंग में इस तरीके से आप लोग यहाँ देख पा रहे होंगे, ये स्टेप्स बन जाता है। एक बार इसे डायग्राम से मैं समझाता हूँ, तो हम लोग इसे डायग्राम से समझाने की कोशिश करते हैं। सब ये सब देखिए, ये हो गया हमारा स्लोप, ये हो गया स्लोप, ये स्लोप हो गया। अब ऐसे में तो बहुत ज़्यादा Soil Erosion होगी अगर हम स्टेप्स बना दें। देखिए ये स्टेप हुआ, फिर ये हुआ, फिर ये। अब समझिए, अब यहाँ से पानी बहा, सॉइल को भी लेके आ रहा अपने साथ, यहाँ आके वो क्या, उसकी स्पीड काफ़ी स्लो हो जाएगी। तो जो जो भी सॉइल लेके आया होगा उस वाटर के साथ, उस वाटर के साथ जो भी सॉइल घुल करके आई हुई होगी, डिजॉल्व होके आई हुई होगी, यहाँ आके सॉइल तो यहाँ रुक जाएगी, पानी फिर धीरे से नीचे आ जाएगा। अब यहाँ पे फिर उससे इसकी स्पीड स्लो हो जाएगी, यहाँ स्पीड बढ़ेगी लेकिन यहाँ पे आके फिर स्लो हो जाएगी। इस तरीके से आ, अगर हम टेरेस फार्मिंग करें जो कि वेस्टर्न हिमालयाज और सेंट्रल हिमालयाज में प्रैक्टिस करी जाती है, तो Soil Erosion को काफ़ी हम कम कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा, तो बेसिकली हम लोगों ने अभी क्या पढ़ा, हम लोगों ने पढ़ा काउंटर प्लॉइंग, फिर हम लोगों ने पढ़ा टेरेस फार्मिंग। अगला हम लोग पढ़ने वाले हैं स्ट्रिप क्रॉपिंग, यानी क्रॉप्स की जो बड़े बड़े लार्ज फील्ड होते हैं, यानी जो लार्ज प्लॉट ऑफ लैंड होता है उसको स्ट्रिप्स में हम बांट लेते हैं, छोटे छोटे स्ट्रिप्स में बांट लेते हैं। आइए एक बार पढ़ते हैं फिर एक्सप्लेनेशन करते हैं। Large fields can be divided into, ध्यान देना, लार्ज फील्ड्स, स्ट्रिप क्रॉपिंग कहां आती है? लार्ज फील्ड्स में। Large fields can be divided into strips. ये देखिए स्ट्रिप्स हैं, ये देखिए ये जो स्ट्रिप है, यहाँ नोटिस करना आप लोग, ये देखो ये यहाँ पे जो प्लांट्स लगे हैं या यहाँ पे जो लगे हैं ये ये बड़े हैं, ये बड़े हैं, राइट। बीच में आप लोग देख रहे हैं छोटे छोटे हैं, बीच में देख रहे हैं आप लोग छोटे छोटे हैं, जो भी प्लांट लगा छोटा है। So large fields can be divided into strips, strips of grass, ये ये वही है स्ट्रिप्स ऑफ ग्रासेस, ये स्ट्रिप्स ऑफ ग्रासेस है, आप लोगों को दिख रहा होगा, ये स्ट्रिप्स ऑफ ग्रासेस हैं। Strips of grass are left to grow between the crop. अब ये देखिए ये क्रॉप है, ये बड़ी वाली तो स्ट्रिप्स ऑफ ग्रास हो गई, ये, ये क्रॉप हो गई, ये क्रॉप ग्रो हुई है।
राइट। अब आप लोग कहेंगे, एक क्वेश्चन दिमाग में आता है, बड़ा नेचुरल सा है कि सर एक तरफ तो बड़े बड़े ग्रास है, दूसरी तरफ क्रॉप है, तो बेयर सॉइल तो है नहीं, उड़ेगा क्या या बहेगा क्या? नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए होता क्या है, यहाँ पे तो बड़ी ग्रास है, यहाँ भी बड़ी ग्रास है, लेकिन होता क्या है कि before you actually sow the seed, soil को प्रिपेयर करना पड़ता है ना, उस पर कम से कम 20 से 25 दिन का टाइम लगता है। सॉइल को प्रिपेयर, सॉइल को प्लो करते हैं आप, उसमें मेन्योर ऐड करते हैं, तो टाइम कंज्यूमिंग होता है। और उसी बीच में हवा आती है, तो अब जो आपने इतना मेन्योर मिलाया, अपना ह्यूमस तैयार किया, सारी चीज़ें, और आप वाइल प्लोइंग रात को आंधी आई या तूफान आया, तो चीज़ें ये अपर सॉइल का कवर उड़ सकता है ना, तो उससे नुकसान हो जाएगा। तो वो उस समय के लिए, अभी इस समय तो कवर्ड है तो उड़ेगा ही नहीं, है ना। ये उस समय काम में आता है जब एक्चुअली हम सीड को सो करने के लिए, लैंड को, सी को, सीड को सो करने के लिए सॉइल को जब हम प्रिपेयर कर रहे होते हैं, ठीक है। चलिए, तो क्या करता है ये, इसका रोल क्या होता है, जो स्ट्रिप ऑफ, जो स्ट्रिप ऑफ ग्रास होती है उसका रोल क्या होता है, this breaks the force of the wind, हवा की स्पीड को स्लो कर देते हैं, है ना, ठीक है। चलिए, जैसा कि ये इस डायग्राम में काफ़ी कुछ क्लियर है, आप लोग अच्छे से समझ सकते हैं ना। अब हम लोग अगला देखते हैं, अगली स्लाइड पे हमारे लिए क्या है। तो before we move to the next slide, हम लोगों ने इसमें क्या क्या पढ़ा, काउंटर प्लाउइंग पढ़ी, टेरेस फार्मिंग पढ़ी। टेरेस का सिंपल सा मतलब आप लोग समझ लो, टेरेस मतलब स्टेप, ये देखो ये स्टेप, फिर ये स्टेप, ये स्टेप, राइट। उसके बाद हम लोगों ने स्ट्रिप क्रॉपिंग पढ़ी। अब हम लोग तीन तरीके हमने पढ़ लिए Soil Erosion को रोकने के, राइट। अब हम लोग पढ़ेंगे चौथा। चौथा है हमारा शेल्टर बेल्ट्स। शेल्टर बेल्ट्स आप लोगों को याद हो रहा होगा, शेल्टर बेल्ट्स वाला हेडिंग तो हम लोगों ने उसमें भी पढ़ा था लैंड इरोजन में। शेल्टर बेल्ट्स कहाँ कहाँ हम लगाते हैं, प्लेन एरियाज में भी लगाते हैं शेल्टर बेल्ट्स, और हम जहाँ पे बहुत ज़्यादा आंधी चलती है डेजर्ट एरिया में भी हम शेल्टर बेल्ट्स लगाते हैं। कैक्टस का और भी अदर ढेर तर, ढेर सारे तरह के प्लांट्स हैं जो कि जिनको बहुत ज़्यादा वाटर की ज़रूरत न पड़ती हो, यानी कम से कम लीस्ट अमाउंट ऑफ वाटर में काम चला लें, यानी उनको वाटर करने की, इरिगेट करने की जरूरत ही नहीं पड़ती है। वो बड़े बेशरम और मजबूत टाइप के प्लांट होते हैं, उनको पानी दो या ना वो मस्त रहते हैं। Cactus is one of them. Babool tree भी ऐसा ही होता है, राजस्थान में खूब होता है, राजस्थान के डेजर्ट में। देखते हैं प्लांटिंग लाइंस ऑफ ट्रीज, ध्यान दीजिए lines of trees, lines of grass नहीं है।
ध्यान दीजिएगा, planting lines of trees to create shelters works in a similar way. किसके किसके सिमिलर वे? जो भी हम लोग स्ट्रिप क्रॉपिंग में पढ़ के आए हैं। स्ट्रिप क्रॉपिंग में हम लोग क्या लगाते हैं? Grass, right. Large piece of land को स्ट्रिप्स में डिवाइड कर दिया। स्ट्रिप्स में डिवाइड कैसे करते हैं? दीवार बना के नहीं, ग्रास लगा ग्रास लगा करके, और उसके बीच में फिर अपना सॉइल को प्रिपेयर करके उसमें सीड सो करते हैं। सो स्ट्रिप, वहां पे स्ट्रिप ऑफ ग्रास होती है, यहां पे क्या है? लाइंस ऑफ ट्रीज होती है, ठीक है। ये क्या है? Shelter belts. हम्म, सो क्या होता है? Works in a similar way, rows of rows of such trees are called shelter belts, right. These shelter belts have contributed, successful भी हो रहा है ये तरीका, contributed significantly to the stabilization of sand dunes and in stabilizing the desert in western India. तो बेसिकली जो शेल्टर बेल्ट्स हैं राजस्थान के जो हमारे फ्रेंड्स हैं वो उसका फार्मर्स है, खूब उसका फायदा उठा रहे हैं, विच इज गुड थिंग। आइए इसे समझते हैं। इस इसमें देखते हैं, इस इमेज में ये देखिए, these are the rows of the tree, ये ट्री की रोज है। ये सिमिलर टू स्ट्रिप क्रॉपिंग ही है, लेकिन स्ट्रिप क्रॉपिंग में हम ग्रास ग्रास की रो होते हैं, यहाँ पे ट्रीज होते हैं, ये ट्रीज हैं, राइट। अब ये जो बड़े बड़े ट्रीज है, तेज विंड की, की हाई स्पीड जो विंड होगी उसको उसकी स्पीड को काफी कम कर देंगे, तो सॉइल को वो अपने साथ उड़ा के नहीं ले जा पाएगी। अब हम लोग हम लोगों ने जैसे पढ़ा था, जैसे डॉक्टर एंड एमपी लोगों ने हम लोगों की हेल्प करी थी कॉजेज लर्न करने में, Soil Erosion के कॉजेज लर्न करने में, उसी तरीके से आइए हम हेल्प मांगते हैं कि जो वेज टू कंजर्व सॉइल है या soil measures to conserve soil है, सॉइल को कैसे कंजर्व करें या सॉइल इरोज ना होने पाए, तो इसके लिए हम लोग क्या क्या तरीका दे सकते हैं। इसके लिए है हमारा C T S S, C T S S, C T S S की हेल्प से हम लोग ways to conserve soil learn कर सकते हैं, measures to conserve soil learn कर सकते हैं। अब हम लोगों ने पहले क्या पढ़ा था? सी, पहला वाला सी, सी कौन सा था? Contour ploughing, T terrace farming, S ये वाला शेल्टर बेल्ट हो गया, ये स्ट्रिप क्रॉपिंग हो गई, राइट। I hope आप लोगों को मजा आया। कमेंट जरूर करें एंड पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। थैंक यू सो मच दोस्तों।